गुड इवनिंग बच्चों, थोड़ा सा पहले आ गई हूं मैं सो that session को शुरू कर सकें। गुड इवनिंग नीलम। कुछ बच्चे इतने अच्छे हैं कि बस मैं लाइव आती हूं और वो तुरंत आ जाते हैं लाइव। गुड इवनिंग भावेश, तुम्हारे क्वेश्चन का हम आंसर करेंगे भावेश, ठीक है, जो मैसेज किया। Good evening Yugal, good evening Nandita, good evening Shravan, good evening Umesh, good evening Adarsh, good evening Aniket. तुम लोग को स्क्रीन क्लियर दिख रहा है क्या बेटा? आदर्श एक बार बताना तो, ये तेरा काम है, चल बताओ। स्क्रीन क्लियर है आदर्श? इसको थोड़ा और बड़ा किया जाए क्या? हाँ, अब देखो तो साफ साफ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा तुम लोगों को? Good evening Kritika, good evening Suchita, good evening Hemendra. हाँ मैं मैंने नाम ले लिया भाई, बहुत, अरे इतने सारे लोग होते हैं, अब नाम नहीं लेने से बुरा नहीं मानने का है भाई। गुड इवनिंग, है ना, साफ साफ दिख रहा है ना बेटा? डिस्टर्ब नहीं करना बीच में बिना वजह का चैट करते हुए। अभी कर लो गुड इवनिंग जितना करना है, because मुझे आपको मोर और लेस IGKV CET में मेंशन किए गए FRUIT CROPS को ऑलमोस्ट ज्यादातर को मैं आज डिस्कस कर दूंगी। फिर कल जो सेशन लूंगी उसमें फ्लावर क्रॉप्स और जो तीन चार FRUIT CROPS बच जाएंगे उनका डिस्कशन होगा। तो ये रिवीजन सेशन है, ध्यान रखना, ये मत सोचना कि मैं आपको यहाँ पर आकर के मास्टर्स या पीएचडी लेवल की तैयारी करा रही हूँ। This is a revision series और रिवीजन में केवल इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस करना पड़ता है। ये नहीं कि आप मैंगो पे बीस पेज का नोट्स बना ले रहे हैं। गुड इवनिंग संजुक्ता। चलो बेटा, हाँ पढ़ते हैं मन लगा करके। मैं हमेशा क्या बोलती हूँ, सेशन को क्या कर दो, शेयर कर दो, ठीक है, खास करके ऐसे बच्चे के साथ जो पढ़ना चाहता हो, जो कुछ सीखना चाहता हो, जिसे रेगुलरिटी चाहिए। गुड इवनिंग बेटा, चलिए बने रहना सेशन के साथ, ठीक है। और मुझे बिना वजह का चैट में कुछ नहीं चाहिए। हो गया good evening, good morning, good afternoon, चलो अब पढ़ना चालू करते हैं। रिवीजन सीरीज बढ़िया तरीके से रिवाइज करने वाले हैं हम लोग आज के सेशन को। सबसे पहला क्रॉप जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं that is mango, ठीक है, that is mango.
मैंगो का क्रोमोसोम नंबर है 40, कितना होता है? 40, ठीक है। और मैं पलट के देखना पड़ेगा मुझे चैट को, इसलिए मैं पूरा ध्यान पढ़ाने पर दे रही हूँ। तुम लोग का काम है सेशन को शेयर कर देना, good evening, good morning, good afternoon बोलना बंद कर दो। मैंगो का क्रोमोसोम नंबर 40, रिवीजन करके खत्म करना है आज, ठीक है। नेक्स्ट फैमिली है एनाकार्डिएसी। फैमिली क्या है जी? एनाकार्डिएसी, ध्यान रखना। Mango chromosome number 40, family is Anacardiaceae, ठीक। सबसे पहला पॉइंट देखो क्या लिखा है, mango is the richest source of vitamin A. Vitamin A का सबसे रिचेस्ट सोर्स होता है आम। विटामिन ए का अगर अमाउंट पूछा जाए तो ध्यान रखना ये आम में होता है 4800 आईयू। आईयू का मतलब है इंटरनेशनल यूनिट। और आपको बता दूं कि आम के बाद जिस पर्टिकुलर क्रॉप में नेक्स्ट नंबर पर हाईएस्ट विटामिन ए होता है वो पर्टिकुलर फ्रूट क्रॉप का नाम है बेटा पपाया। वो पर्टिकुलर फ्रूट क्रॉप का नाम क्या है बेटा? पपाया, ध्यान रखिएगा। और ध्यान रखोगे एक और पॉइंट कि पपाया में विटामिन ए की मात्रा कितनी होती है? 2020 IU, 2020 IU। Next point पर आ जाते हैं, पॉइंट नंबर 2। किरण पटेल बता देना मुझे तुम जुड़े हो कि नहीं जुड़े हो, अमन जायसवाल जुड़े हो कि नहीं, अविनाश जुड़ा है या नहीं, ये सब जिनके नाम लिए हैं मैंने, केवल वो लोग चैट सेक्शन में मुझे मैसेज कर देना। पॉइंट नंबर 2 पर आते हैं, मैंगो में ड्वार्फनेस, बौनापन, रेगुलर बियरिंग, मैं बताऊंगी रेगुलर बियरिंग क्या होता है, रेजिस्टेंस टू मालफॉर्मेशन जो कि एक प्रॉब्लम होता है आम में, and resistance to spongy tissue. Spongy tissue भी आम में होने वाला एक इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम होता है, ध्यान रखिएगा। सुन रहे हो ना हम क्या बोल रहे हैं? And resistance to spongy tissue, ये सारे के सारे कैरेक्टर्स किसी ना किसी जीन के द्वारा तो कंट्रोल हो ही रहे होंगे। किस तरह के जीन के द्वारा कंट्रोल होते हैं बेटा? तो सिंगल रेसेसिव जीन के द्वारा। ड्वार्फनेस, रेगुलर बियरिंग, मालफॉर्मेशन से रेजिस्टेंस, स्पॉन्जी टिश्यू से रेजिस्टेंस, किसके द्वारा कंट्रोल हो रहा होता है? सिंगल रेसेसिव जीन, ध्यान रखिएगा। रेगुलर बियरिंग और अल्टरनेट बियरिंग, आई होप आप लोग समझते हैं, बट फिर भी मैं अपनी तरफ से एक बार बोल देती हूँ। अल्टरनेट, अल्टरनेट बियरिंग का मतलब होता है एक साल तो बढ़िया फ्रूटिंग फ्लावरिंग किया और अगले साल फ्रूटिंग फ्लावरिंग में कमी आ गई। एक साल जम करके मेहनत किए, तुम्हें जैसे ही पता चला कि पोस्ट नहीं आ रही है, तुम्हारी मेहनत लड्डू हो गई। कुछ इसी तरह का अल्टरनेट बियरिंग भी होता है।
समझ में आया? नेक्स्ट पॉइंट, पॉलीएम्ब्रियोनी। पॉलीएम्ब्रियोनी क्या होता है? कायदे से सीड जो होता है इसमें एक एम्ब्रियो होता है, सुन रहे हो? और इस कंडीशन के विरुद्ध एक कंडीशन होता है बीज का जिसमें एक सीड के अंदर ढेर सारे एम्ब्रियोज होते हैं और उसे कह देते हैं पॉलीएम्ब्रियोनी। तो polyembryony, biennial bearing, biennial bearing यानी कि अल्टरनेट बियरिंग। बाइनियल बियरिंग के लिए दूसरा शब्द क्या है बेटा? अल्टरनेट बियरिंग। ध्यान रखना, पॉलीएम्ब्रियोनी और अल्टरनेट बियरिंग जो दो कैरेक्टर्स पाए जाते हैं आम में, ये सिंगल डोमिनेंट जीन के द्वारा कंट्रोल होता है, सिंगल डोमिनेंट जीन। इतने बढ़िया बढ़िया पॉइंट्स को हम समराइज किए हैं, देखना बहुत अच्छे अच्छे शॉर्ट नोट्स तैयार किए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के, ठीक है। सिंगल डोमिनेंट जीन के द्वारा कंट्रोल होता है। एक और फंडा जरूर ध्यान रखना बेटा कि जो मैंने भी आपको समझाया पॉलीएम्ब्रियोनी बड़े शॉर्ट में, एक से ज्यादा एम्ब्रियो का प्रेजेंट होना सीड में। पॉलीएम्ब्रियोनी तीन फलों के कैरेक्टर्स होते हैं, पहला है मैंगो, दूसरा है सिट्रस और तीसरा है बच्चों jamun. Mango, citrus and jamun, mango, citrus and jamun. Rahul Tiwari, Ratna, तुम लोग जुड़े हो या नहीं जुड़े हो सेशन में? चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, चौथा नंबर का पॉइंट। ये बहुत सवाल पूछा जाता है कि आम में पॉलिनेटर, पॉलिनेशन करने वाले इंसेक्ट का नाम क्या है? सभी को आता होगा, कौन है भैया? House fly. Pollinator in aam is house fly. और मैं कैसे भूल सकती हूँ कुछ बड़े ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो एंटोमोलॉजी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि ऑयल पाम। ऑयल पाम का पॉलिनेशन किससे होता है बेटा? वीविल से। और साथ ही साथ फिग का पॉलिनेशन भी याद रख लीजिएगा वास्प से होता है। किससे होता है? वास्प से होता है। ध्यान रहेगा सभी को। चलो, IGKV CET 2022 ने आम से एक बहुत अच्छा सवाल पूछा था कि बताओ ऐसी कौन सी वैरायटीज हैं आम की जो रेगुलर बियरिंग वैरायटीज हैं, जो रेगुलर बियरिंग वैरायटीज हैं। रेगुलर बियरिंग समझ में आ रहा है? चलो पढ़ते हैं रेगुलर बियरिंग वैरायटीज। अब तुम बेसिक क्रोमोसोम नंबर जो मिस्टर पूछ रहे हो, यहाँ पर हर बच्चे को मैं बेसिक क्रोमोसोम नंबर कैसे समझाऊं, हो सकता है आप में से बहुत लोगों को नहीं पता होगा, ठीक है। चलिए हेडिंग डाल लीजिए। हाँ, जो तुम बोल रहे हो एक बार मैं उसका एक्सप्लेनेशन दे सकती हूँ, ब्रीडिंग जब लेकर के आऊंगी तब, उसके लिए मुझे पहले एक्सप्लेन करना पड़ेगा बेसिक क्रोमोसोम नंबर, ठीक है। चलिए, regular bearing varieties, regular bearing varieties आम में कौन कौन सी हैं? पूसा प्रतिभा। रेगुलर बियरिंग का मतलब समझ में आ रहा है? रेगुलर बियरिंग का मतलब है एक ऐसी वैरायटी जिसमें अल्टरनेट बियरिंग जैसी कोई शिकायत नहीं होती है, साल दर साल उसमें फ्रूटिंग और फ्लावरिंग की जो मात्रा है वो फिक्स्ड होती है, वो घटती नहीं है कम से कम। समझ में आया? पूसा प्रतिभा, पूसा श्रेष्ठ, मलिका, आम्रपाली, रत्ना, अर्का अरुणा, अर्का पुनीत और अर्का नील किरण, ये सब के सब रेगुलर बियरिंग वैरायटीज हैं आम की। They all are regular bearing varieties of mango. याद रहेगा सभी को? याद रहेगा सभी को? मैं बता दूँगी आपको, आपका नाम ही नहीं पता है, मैं यही नाम पढ़ दूँ, किशन किसानी व्लॉग्स, ठीक है। आप मेरा नंबर ले लीजिएगा, मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा या ऐप पर मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपके इस क्वेश्चन का आपको एक्सप्लेनेशन दे दूँगी, ठीक है बेटा। मैं चाह रही हूँ कि बहुत सारे क्रॉप्स लिए हुए हैं ना मैंने, फटाफट इसको रिवाइज करवा देती हूँ बच्चों को। Next point number six, spongy tissue. Spongy tissue एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है आम में, और आपको बता दें कि ये जो स्पॉन्जी टिश्यू प्रॉब्लम होता है आम में, इससे सबसे ज्यादा जो ससेप्टेबल वैरायटी है, मतलब वो वैरायटी आम की जिसमें सबसे ज्यादा ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है, उसका नाम क्या है? अल्फांसो। क्या नाम है? अल्फांसो। और स्पॉन्जी टिश्यू को अगर आपको सुधारना है तो आप जिबेरेलिक एसिड का स्प्रे करो। जब तक हम कंसंट्रेशन ना बोलें मत पढ़िएगा। जीए का स्प्रे स्पॉन्जी टिश्यू के प्रॉब्लम को बहुत हद तक कंट्रोल कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट। अल्टरनेट बियरिंग जो है इसी को बायनियल बियरिंग बोलते हैं बेटा, याद रखिएगा। अल्टरनेट बियरिंग को ही बायनियल बियरिंग बोलते हैं। जुड़े रहना सेशन के साथ, बहुत कुछ सीख के जाओगे। अल्टरनेट बियरिंग को ही बायनियल बियरिंग बोलते हैं और ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम माना जाता है आम के केस में। तो बायनियल बियरिंग को सुधारने के लिए आप अप्लाई कर सकते हो एक केमिकल जिसका नाम है paclobutrazol. Paclobutrazol which is also known as कल्चार या कल्टार भी पढ़ सकते हो, जैसे याद हो रहा है वैसे याद कर लो। Next, black tip. Black tip भी एक प्रॉब्लम होता है मैंगो में। ये जो प्रॉब्लम है this is known as disorder. Disorder क्योंकि ये किसी पर्टिकुलर एलिमेंट के बढ़ जाने या घट जाने के कारण जो भी चीजें होती हैं उन्हें हम डिसऑर्डर्स कहते हैं। समझ में आ रहा है? और ब्लैक टिप नाम का जो डिसऑर्डर आम में होता है वो अक्सर ऐसे आमों में देखा जाता है जिन, जिनके बगीचे ईटे भट्टी के नजदीक थे या आसपास सिचुएटेड थे, क्योंकि ईटे भट्टी के चिमनी से जो धुआँ निकलता है उस धुएँ में present carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide और एसिटिलीन गैसेस के कारण होता है ब्लैक टिप का प्रॉब्लम। समझ में आया सभी को मैं क्या बोल रही हूँ? ब्लैक टिप क्यों होता है? ब्रिक किन्स का मतलब होता है ईटे भट्टी से निकलने वाले धुएँ में प्रेजेंट ये सारे gases, carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, acetylene, इनके कारण होता है ब्लैक टिप। और ब्लैक टिप के कंट्रोल के लिए सबसे अच्छा होता है बोरैक्स का स्प्रे। किस चीज का स्प्रे? बोरैक्स का स्प्रे, याद रखना।
सबको आ रहा है समझ में ना? ऑल क्लियर आई होप। ये हॉर्टिकल्चर पढ़ रहे हो, मैक्सिमम चीजों को मेमोराइज करना पड़ता है। पॉलीएम्ब्रियोनी तीन जगहों पर पढ़ा, मैंगो, सिट्रस, जामुन, याद रखिएगा, मैंगो, सिट्रस, जामुन। नेक्स्ट पॉइंट, जो हमारी साउथ इंडियन मैंगो की वैरायटीज हैं, साउथ इंडियन वैरायटीज, वो अक्सर पॉलीएम्ब्रियोनिक होती हैं, मतलब एक सीड में बहुत सारे एम्ब्रियोज उपस्थित होंगे। समझ में आ रहा है? लेकिन जितने भी नॉर्थ इंडियन वैरायटीज हैं आम की, ये ज्यादातर कैसी होती हैं? मोनो एम्ब्रियोनिक, मतलब सिंगल सीड सिंगल एम्ब्रियो। ठीक। Next, HDP, high density planting में आम की वो वैरायटी जो सबसे ज्यादा यूज होती है, नाम है आम्रपाली। और आम्रपाली को किस स्पेसिंग में लगाया जाता है? तो ढाई इंटू ढाई मीटर, याद रखना, प्लांट पॉपुलेशन निकालने के लिए भी बहुत जरूरी है, ढाई इंटू ढाई मीटर। ठीक है बेटा, याद हो जाएगा। देखो बढ़िया एकदम शॉर्ट शॉर्ट पॉइंट्स बनाया है, इतना आसान कि सबको याद हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट लास्ट पॉइंट, मैंगो में पढ़ रहे हैं, म्यूटेंट वैरायटी बहुत फेमस है, नाम है इसका रोजिका। Mutant variety of mango is what? Rosika. ठीक है, देखो ऑब्वियस सी बात है क्योंकि ये रिवीजन सेशन है या फिर बोल लो लास्ट मिनट सेशन है, जिसमें कि ऐसे पॉइंट्स कवर करने की हम कोशिश कर रहे हैं जो मोस्ट प्रोबेबली पूछे जाते हैं, इसीलिए इतने के साथ संतुष्ट रहें। इतना कम से कम आना ही चाहिए अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने को जा रहे हो। बाकी पढ़ने का तो कोई लिमिट नहीं, आप चाहें तो मैंगो पे दस पेज का एस्से भी लिखा जा सकता है, निबंध भी लिख सकते हो, तो उतना तो नहीं पढ़ सकता आदमी, है कि नहीं? और अगर पढ़ भी लिया जाए तो उतना याद कैसे रखोगे? म्यूटेंट वैरायटी याद रख लीजिए रोजी का। और हाई डेंसिटी प्लांटिंग में कौन सी वैरायटी यूज करते हैं? आम्रपाली। किस स्पेसिंग में लगाया जाता है बेटा? 2.5 point five into two point five metres. Next crop पर आ जाते हैं बनाना। बहुत ही बेहतरीन सेशन है, वन लाइनर्स के फॉर्म में मैंने हर एक क्रॉप को चेंज किया हुआ होगा, आई I mean mean, हुआ है। अगर आप चाहेंगे तो आप डेफिनेटली बहुत कुछ सीख के जाओगे। चलिए बनाना पढ़ रहे हैं, बनाना हेडिंग डाल लो, बनाना नहीं दिख रहा होगा शायद ना, हेडिंग डाल लो बनाना। बनाना में सबसे पहला पॉइंट, अच्छा आम को बाथरूम फ्रूट भी बोलते हैं, प्राइड फ्रूट ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, याद रख लेना, बाथरूम फ्रूट आम को ही कहा जाता है। नेक्स्ट है बेटा बनाना। बनाना में सबसे पहला पॉइंट कि बनाना को एप्पल ऑफ पैराडाइज भी बोलते हैं, ट्री ऑफ विजडम भी कहा जाता है, साथ ही साथ ट्री ऑफ पैराडाइज भी कहा जाता है। Next point, banana monocot plant होता है और बनाना की फैमिली है बेटा मूसेसी। क्या है फैमिली? मूसेसी। नेक्स्ट पॉइंट, बनाना से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इसको शॉर्ट में हम पढ़ते हैं इनी बाप। क्या पढ़ते हैं बेटा? इनी बाप। विपुल और तरुण, तुम लोग सेशन में नहीं जुड़े हुए हो क्या?
INIBAP. INIBAP is a particular institute which is related to banana, ध्यान रखिएगा। और इस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट के हेडक्वार्टर्स कहाँ है? तो ये है मॉन्टपेलियर फ्रांस में। कहाँ है? मॉन्टपेलियर फ्रांस में। फुल फॉर्म इंटरनेशनल नेटवर्क, जल्दी नोट डाउन कर लो। हम्म, जल्दी जल्दी लिखो। तुम लोग से जो पूछा, विपुल, तरुण, तुम लोग कहाँ गायब हो? आज नहीं जुड़े हो क्या सेशन में तुम लोग? International network for improvement of banana and plantain. Banana, P for plantain. Banana के वो टाइप जो कि सब्जी बनाने में यूज होते हैं कहलाते हैं प्लांटेन। लिख लीजिएगा cooking purpose banana, cooking purpose banana. ये सृजन भी नहीं जुड़ा है ना सेशन में। Cooking purpose banana, international network for improvement of banana and plantain. Srijan नहीं जुड़ा है ना आज? आकाश जुड़ा है। विपुल कहाँ चला गया है? ज्यादा पढ़ रहा है। नेक्स्ट 2021 CET का सवाल देखो, मैंने नोट डाउन भी कर दिया है। चौथा CBRS, central banana research station, central banana research station ये कहां पर सिचुएटेड है? 2021 CET का सवाल था। अधुतुरई तमिलनाडु, अधुतुरई तमिलनाडु। ठीक, नेक्स्ट पांचवा पॉइंट आप देख रहे होंगे मटूके। बनाना में मैंने लिखा है एक पॉइंट मटूके। जैसे इडली मैंने पढ़ाया भी, इडली स्टीम्ड प्रोडक्ट होता है ना, भाप की मदद से उसे बनाया जाता है, है कि नहीं जी? गलत बोल रहे हैं, सही तो बता रहे हैं। उसी तरह से मटूके जो है ये एक स्टीम्ड प्रोडक्ट है जो कि बनाना से बनता है। मान लो एग्जाम में पूछ ले मटूके किससे बनता है, बनाना से बनता है। ध्यान रहेगा बेटा, ऑल क्लियर। चलो पॉइंट नंबर छठवें पर आते हैं, जिसमें जिसके भी फ्रेंड है श्रीजन चंद्राकर, जरा उनको बोलिए मैम बहुत याद कर रही हैं। नेक्स्ट डिसऑर्डर है बनाना का ब्लैक पल्प। बनाना में एक डिसऑर्डर है ब्लैक पल्प, और ये मैंगनीज की कमी से होता है। एम एन, कुछ लोगों को मैंने उस दिन देखा था कि एम एन को मैग्नीशियम पढ़ रहे थे, ये मैंगनीज है, मैंगनीज, मैंगनीज की कमी से होता है। सातवां पॉइंट पैथोलॉजी में काम आएगा, बीएसवी। बीएसवी जो है it is a virus, virus, और इस वायरस का पूरा नाम है banana streak virus, banana streak virus. और ये जो वायरल डिजीज है वो किस इंसेक्ट से ट्रांसमिट होता है, नाम तो दिख ही रहा होगा, मिली बग। कौन है भैया? Mealy bug. Banana streak virus को कौन ट्रांसमिट करता? मिली बग। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट नंबर एट पर आ जाते हैं।
BBTV banana bunchy top virus, 2022 CET का सवाल था ये। बनाना बंची टॉप वायरस कौन ट्रांसमिट करता जी? एफिड। एफिड का नाम क्या? पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा। हाँ, नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट। अच्छा लग रहा है सेशन? कुछ लोग चाहें तो बोल दें भैया नहीं अच्छा लग रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। मेरा जो उद्देश्य है वो मैं यहाँ पर आकर के कर देती हूँ, मेरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो मैं पूरा कर रही हूँ। बाकी आपका काम है, आपको अच्छा लगे तो देखिए, नहीं अच्छा लगे तो मत देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। नेक्स्ट, बनाना की मैच्योरिटी को मापने वाले इंस्ट्रूमेंट का नाम है टोडोमीटर। टोडोमीटर, टोडोमीटर। हाँ तरुण, वेरी गुड, टोडोमीटर। ठीक, बनाना में एक बहुत इंपॉर्टेंट शब्द होता है डी ग्रीनिंग। डी ग्रीनिंग, अरे कुछ नहीं, कच्चे केले को पका देना, डी ग्रीनिंग, डी ग्रीनिंग, ठीक है, डी ग्रीनिंग। अरे पकाने के लिए कौन सा हार्मोन? इथाइलिन हार्मोन। और इथाइलिन का एक फॉर्म होता है जिसको कहते हैं इथेरल। तो मान लो तुमको एग्जाम में सवाल आ गया कि डी ग्रीनिंग किस केमिकल की मदद से किया जाता है? इथेरल से किया जाता है, इथेरल से किया जाता है, याद रखो, ठीक है। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ग्यारहवां वाला point, choke throat. Choke throat, आदर्श बना हुआ है ना सेशन के साथ। चोक थ्रोट जो है बेटा, ये डिसऑर्डर होता है बनाना का, चोक थ्रोट। और ये क्यों होता है? तो ये होता है लो टेम्परेचर के कारण। इतना समय नहीं देने का, रिवीजन सीरीज मतलब फट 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 वो सारे पॉइंट्स को आप पढ़ लो जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चोक थ्रोट लो टेम्परेचर के कारण होता है, ठीक है। चलो बारहवां पॉइंट, येलो सीगा टोका। सीगा टोका तो एक डिजीज है जो बनाना में होता है। प्लांट पैथो के सेक्शन में मैंने इस चीज को डिस्कस किया था। हाँ, क्या बोल रही है? क्या टू, क्या टू टू थ्री? चोक थ्रोट में कंफ्यूजन है, क्या बोल रही हो? नहीं समझ में आया तुम्हारा क्वेश्चन। येलो सीगा टोका, येलो सीगा टोका जो है ये होता है एक फंगस के कारण जिसका नाम है माइकोस्फेरेला म्यूसिकोला। माइकोस्फेरेला म्यूसिकोला, मेरे को नहीं समझ में आया, दो से तीन क्या लिख रही हो ये मुझे समझ नहीं आ रहा है भाई, एक तो इतनी दूर जाकर के देखना पड़ता है मुझे। Next, black sigatoka. Black sigatoka जो बनाना की बीमारी ये होती है माइकोस्फेरेला फीजीएंसिस से, माइकोस्फेरेला फीजीएंसिस से।
बेटा बनाना में ही चोक थ्रोट पूछा गया है अभी तक, जितना भी जगह पर पूछा गया है। एक होता है कोकोनट में क्राउन चोकिंग, सुन लो जी आप लोग भी, बनाना में आप याद रखो चोक थ्रोट और क्राउन चोकिंग नाम का डिसऑर्डर होता है कोकोनट में। बस यही दोनों है जो थोड़े बहुत कंफ्यूजिंग है, ठीक है। जब भी चोक थ्रोट पूछा गया है, चोक थ्रोट इफ्को का क्वेश्चन था, इफ्को प्री का, है ना आदर्श, क्यों जी सही बोल रहे हैं ना, इफ्को प्री का सवाल था ये। तुम बस ये दोनों याद रखो, तुम्हारे काम का है। ब्लैक सीगाटोका ये होता है माइकोस्फेरेला फीजिएंसिस से, ठीक। ये जो हमारा बनाना क्रॉप है इसमें एक नीमाटोड का भी अटैक होता है जिसका नाम है बरोइंग निमाटोड, बरोइंग निमाटोड। और बरोइंग निमाटोड का साइंटिफिक नेम है रैडोफोलस। स्वाति सिंह जुड़ी है कि नहीं? रैडोफोलस, रैडोफोलस। चलो टोडोमीटर याद रखना बनाना की मैच्योरिटी, और मटर की मैच्योरिटी पूछा जाए तब क्या आंसर करोगे? मटर पी की मैच्योरिटी टेंड्रोमीटर, टेंड्रोमीटर, ध्यान रखना मटर की मैच्योरिटी। नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते हैं सिट्रस। सिट्रस जिसकी फैमिली क्या है? रूटेसी, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट, सिट्रस में मोनो एम्ब्रियोनिक स्पीशीज, 2019 CET का सवाल था, 2019 CET का सवाल था ये। मोनो एम्ब्रियोनिक स्पीशीज सिट्रस में, सिट्रस में तो कई सारे टाइप हैं, है कि नहीं? यस बेटा कुलदीप, बहुत सारे टाइप होते हैं ना सिट्रस के, स्वीट ऑरेंज, मैंडरीन और लाइम है, एसिड लाइम, कागजी लाइम, लेमन, बहुत सारा टाइप है, है ना जी। तो मोनो एम्ब्रियोनिक इनमें से कौन कौन है? तो पुमेलो, पुमेलो के अलावा ताहिती लाइम और तीसरा है सिट्रॉन, ध्यान रखिएगा। पुमेलो, पुमेलो के बाद है ताहिती लाइम और तीसरा है सिट्रॉन। ये तीन सिट्रस के ऐसे स्पीशीज जो कि मोनो एम्ब्रियोनिक होते हैं। और मैंगो पढ़ाने के दौरान मैंने आपको ये बताया कि पॉली एम्ब्रियोनिक के जो प्रोसेसेस हैं वो तीन जगहों पर होते हैं, सुनिएगा ध्यान से, मैंगो, सिट्रस, जामुन। तुम सिट्रस पढ़ रहे हो और तुमने अभी मोनो एम्ब्रियोनिक स्पीशीज के नाम पढ़े, पुमेलो, ताहिती लाइम और सिट्रॉन। इन तीनों के अलावा सिट्रस में कोई भी नाम दे दे, कोई भी नाम दे दे, वो सब के सब पॉली एम्ब्रियोनिक हो जाएँगे। वो सब के सब कैसे हो जाएँगे? पॉली एम्ब्रियोनिक। कुछ समझ में आ रहा है? ये तीन के अलावा सिट्रस में कोई भी दूसरा स्पीशीज पॉली एम्ब्रियोनिक होगा, इसीलिए देखना एग्जाम में इन्हीं को पूछा जाता है। समझ गए? चलो नेक्स्ट हम आ जाते हैं सिट्रस के अलग अलग स्पीशीज और उनके साइंटिफिक नेम्स पर। सबसे पहला है हमारे पास एसिड लाइम या कागजी लाइम, जिसको सिट्रस औरैंटिफोलिया बोला जाता है। सिट्रस औरैंटिफोलिया, ठीक है, सिट्रस औरैंटिफोलिया। सेशन को शेयर कर दीजिएगा बेटा। हाँ, next sweet lime, Citrus limatoid, Citrus limatoid, ध्यान रखिएगा।
तीसरा Rangpur lime, Citrus limonia, Citrus limonia, जी हाँ बिल्कुल इससे सवाल आ जाता है, साइंटिफिक नेम याद होना चाहिए जो लिखा हुआ है। शैलजा जुड़ी है कि नहीं जुड़ी है? Next Tahiti lime, Tahiti lime monoembryonic तुमने पढ़ा, सिट्रस लैटिफोलिया। पुमेलो, पुमेलो सबसे बड़े साइज का सिट्रस फ्रूट माना जाता है पुमेलो, और पुमेलो का साइंटिफिक नाम है सिट्रस ग्रैंडिस। क्या नाम है? Citrus grandis, pomelo, Citrus grandis, Citrus grandis, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं बेटा, आठवें पॉइंट से पहले मैं नाइन्थ वाला पॉइंट लिखा रही हूं, ठीक है। मैंडरीन, मैंडरीन का साइंटिफिक नाम है सिट्रस रेटिकुलाटा। मैंडरीन का साइंटिफिक नेम क्या है? सिट्रस रेटिकुलाटा, ठीक है। और मैंडरीन में एक वैरायटी है, मैंडरीन में एक वैरायटी है जिसका नाम है किन्नाओ मैंडरीन। क्या नाम है जी? किन्नाओ मैंडरीन। और किन्नाओ मैंडरीन जो है it is a cross between king and willow, king and willow. King हालांकि अलग स्पीशीज है और विलो एक अलग स्पीशीज है, वो बात की बात है, आप बस याद रख लीजिएगा। किन्नाओ जो है वो है cross between king and willow, it's a cross between king and willow. याद रहेगा सभी को। बनाना में तुमने पढ़ा डी ग्रीनिंग, किसी चीज को पकाना डी ग्रीनिंग कहलाता है सिंपल भाषा में। सिट्रस में भी डी ग्रीनिंग परफॉर्म किया जाता है, ध्यान रखिएगा। सिट्रस में एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसऑर्डर है, नाम है ग्रैनुलेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार हर पेपर में डिसऑर्डर से सवाल आता है, हर पेपर में आता है, याद रखिएगा। तो सिट्रस में एक डिसऑर्डर है ग्रैनुलेशन, और ग्रैनुलेशन डिसऑर्डर को क्रिस्टलाइजेशन या ड्राई एंड डिसऑर्डर भी बोलते हैं। Granulation is also known as crystallization और ड्राई एंड। नेक्स्ट टॉपिक पर हम आ जाते हैं ग्रेप्स। नेक्स्ट टॉपिक डाल लीजिएगा ग्रेप्स, हेडिंग डाल लीजिए बेटा ग्रेप्स। डी ग्रीनिंग आपने कहां कहां पे पढ़ा है? बनाना, सिट्रस, मैंगो भी लिख लीजिएगा, तीनों में डी ग्रीनिंग परफॉर्म की जाती है। नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते हैं विच इज ग्रेप्स। जिनको नहीं पता है ग्रेप्स की फैमिली है वाइटेसी। वैसे तो इतना आसान सवाल पूछ लिया जाए, ऐसा हो सकता है किसी किसी एग्जाम में, not for IGKV CET. Grapes में जो एसिड पाया जाता है उसका नाम है टारटरिक एसिड, टारटेरिक एसिड, ध्यान रखिएगा। ग्रेप में एक कॉन्सेप्ट होता है बेटा टीनटूरियर, टीनटूरियर क्या है? टीनटूरियर, जल्दी बताओ। चलो आप में से किसी को पता है क्या what do you mean by tinctorial? कोई बताएगा मुझे what do you mean by tinctorial? चलो जिन लोगों ने मुझसे पढ़ा हुआ है ऑलरेडी वो बता सकता है मुझे what do you mean by tinctorial.
हाँ बोलो जल्दी से, टीनटूरियर का मतलब बताओ, क्या हो गया? हाँ वेरी गुड किशन, गुड बेटा, आकाश वेरी गुड। अंगूर की ऐसी वैरायटी जिसके फ्लेश, गूदा और स्किन यानी कि पतला छिलका, वो दोनों डार्क कलर का होता हो, खास तौर पे डार्क रेड या डार्क पर्पल कलर का। Very good Aman, good good Surendra, very good बेटा। तो ऐसी वैरायटी को हम क्या बोल देते हैं? टीनटूरियर। और अपने इंडिया की भी एक टीनटूरियर वैरायटी है ग्रेप्स की, जिसका नाम है पूसा नवरंग। अपने भारत में भी एक वैरायटी डेवलप की गई टीनटूरियर वैरायटी, जिसका नाम क्या है? पूसा नवरंग। हाँ क्या बोल रहे हैं राहुल? वेरी गुड, चलिए हम्म, Pusa Navrang. Next oenology. Oenology, oenology जो है it is the study of, study of science of wine making. मतलब वाइन मतलब तो सभी लोग जानते हो, वि, वि, विपुल जो है वो नहीं जुड़ा है क्या? विपुल नहीं जुड़ा है ना? आयशा जुड़ी है बेटा, very good. Pusa Navrang, yes, it is the science of wine making. Wine means alcohol, alcohol बनाने का जो पूरा साइंस है that is known as oenology. Yes, हाँ जी श्रीजन, वाह, हम्म, चलो ठीक है। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, चौथा पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ अंकित, वेरी गुड। अंकित तेरा फ्रेंड शुभम कहाँ है? चलो पढ़ते हैं बेटा अभी। हाँ तो टीनटूरियर हो गया, इनोलॉजी हो गया, टार्टरिक एसिड। इसके बाद वाला पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पार्थिनोकार्पी एक ऐसा प्रोसेस है जिससे हम सीडलेस फ्रूट का डेवलपमेंट कर सकते हैं, सीडलेस फ्रूट्स। पार्थिनोकार्पी के अलग-अलग प्रकार होते हैं बेटा, जिसमें से एक टाइप का पार्थिनोकार्पी है स्टिमुलेटिव पार्थिनोकार्पी। कौन सी पार्थिनोकार्पी? स्टिमुलेटिव पार्थिनोकार्पी। अच्छा, स्टिमुलेटिव पार्थिनोकार्पी, ये जो स्टिमुलेटिव पार्थिनोकार्पी है ये अंगूर की एक वैरायटी में देखने को मिलती है जिसका नाम है ब्लैक कोरियंथ। क्या नाम बेटा? ब्लैक कोरियंथ। और स्टिमुलेटिव पार्थिनोकार्पी में क्या होता है? पॉलिनेशन तो बढ़िया हो जाता है लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है। पॉलिनेशन हो गया, फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाया। इस प्रोसेस को हम कह देते हैं स्टिमुलेटिव पार्थिनोकार्पी। और स्टिमुलेटिव पार्थिनोकार्पी अंगूर की किस वैरायटी में पाई जाती है बेटा? ब्लैक कोरियंथ। किसमें पाई जाती है? ब्लैक कोरियंथ। जल्दी से नोट डाउन कर लो। देख रहे हो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट वन लाइनर्स में चेंज कर दिए हैं, इसमें मेहनत लगा है बेटा।
समझ गए? तो आप भी मेहनत कीजिए और बढ़िया से बढ़िया रिजल्ट्स दीजिएगा पेपर में। नेक्स्ट पॉइंट, पाँचवें नंबर का पॉइंट, विरेजन। ग्रेप्स में एक शब्द होता है वीरेजन। किरण पढ़ रही है ना बेटा? वीरेजन क्या होता है? तो वीरेजन बेसिकली ग्रेप्स में ऑनसेट ऑफ राइपनिंग होती है। इंग्लिश का एक शब्द होता है ऑनसेट। ऑनसेट का मतलब होता है शुरुआत। राइपनिंग की शुरुआत कहलाती है क्या? तो वीरेजन, वीरेजन कहलाती है। ठीक, नेक्स्ट, अंगूर में एक बीमारी होती है पायरसीज डिजीज। कौन सी बीमारी? पायरसीज बीमारी। और ये किससे होता है? तो ये होता है जाइलेला, जाइलेला नाम के पैथोजन से। किससे होता है? जाइलेला। राम भी है, very good, good, very good बेटा, हाँ एकदम सही आंसर है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर सेवन पर आते हैं, डैगर नीमाटोड। वहाँ बनाना में तुमने पढ़ा बरोइंग नीमाटोड, इधर तुम पढ़ रहे हो कौन सा नीमाटोड? डैगर नीमाटोड। और याद रखना डैगर नीमाटोड का हम इधर साइंटिफिक नेम बता रहे हैं जिफिनेमा। रत्ना स्वाति सिंह कहाँ है? स्वाति सिंह जुड़ी है कि नहीं जुड़ी है? जिफिनेमा, स्वाति सिंह को पूछ रही हूँ मैं। यस बेटा कृति, गुड। और कौन आंसर किया है? हाँ, Xiphinema, dagger nematode Xiphinema, burrowing nematode Radopholus. और आपको बताऊँ एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो जिफिनेमा है जिसको तुम डैगर नीमाटोड बोल रहे हो ना, जिसको तुम डैगर नीमाटोड बोल रहे हो, ये नीमाटोड वायरस को ट्रांसमिट कर सकता है। सुन रहे हो ना? कान खोल करके रखो अपना, और सिर्फ कान खोल करके नहीं बैठ जाना है, उसमें चीजों को पहुंचाना भी है। हाँ Pushpendra, very good. Grape fan leaf virus को ट्रांसमिट करता है। अंगूर में होने, आई मीन अटैक करने वाला एक वायरस है फैन लीफ वायरस। इसको ट्रांसमिट कौन करता है? डैगर नीमाटोड। और डैगर नीमाटोड का साइंटिफिक नाम क्या है? जिफिनेमा। युगल भग गया क्या? Next point number eight, hen and chicken disorder. बहुत इंपॉर्टेंट है जी, very important. Hen and chicken disorder अंगूर में होता है, किसकी कमी से? बोरॉन की कमी से, बोरॉन की कमी से होता है hen and chicken disorder. Pink berry, pink berry तो 2022 CET का सवाल है। पिंक बेरी, कुछ बच्चों का एक्सपेक्टेशन होगा मैम इसका भी तो रीजन बताओ, नहीं बताएँगे बस, क्योंकि तुम्हारे काम का नहीं है। पिंक बेरी देख लो जाके सवाल, यही सवाल पूछा है कि पिंक बेरी किसका डिसऑर्डर है? ग्रेप्स का, अंगूर का। मिराज जुड़ा है कि नहीं जुड़ा है?
नेक्स्ट डिसऑर्डर है शॉर्ट बेरी। अंगूर में ही पढ़ रहे हो, सब डिसऑर्डर है, शॉर्ट बेरी। हाँ बेटा क्या लिख रहे हैं? हाँ ठीक है। नेक्स्ट कैलिक्स एंड रॉट, ये भी डिसऑर्डर है अंगूर का। एक नया डिसऑर्डर, एक नया डिसऑर्डर देखो, ममीफिकेशन। ममीफिकेशन, इसमें जो फ्रूट होता है ना अंगूर का, वो एकदम सिकुड़ जाता है, ममीफिकेशन कहते हैं इस डिसऑर्डर को। नेक्स्ट स्ट्रैगली फ्लावर, ये भी नया होगा। स्ट्रैगली फ्लावर किसका डिसऑर्डर बेटा? ग्रेप्स का पढ़ रहे हो, स्ट्रैगली फ्लावर, स्ट्रैगली फ्लावर, ठीक है। नेक्स्ट एक जीन होता है बेटा अंगूर में, जीन जिसका नाम है रन वन, जीन है जीन रन वन, और ये जो जीन है बेटा ये ग्रेप्स में पाउडरी मिल्ड्यू से रेजिस्टेंस शो करता है। यस, पाउडरी मिल्ड्यू से रेजिस्टेंस शो करता है। किसकी बात हम कर रहे हैं बेटा बताइए जरा? हम बात कर रहे हैं रन वन जीन की। और पाउडरी मिल्ड्यू ऑफ ग्रेप्स किससे होता है? अनसीनुला से, अनसीन्यूला से होता है। डाउनी मिल्ड्यू ऑफ ग्रेप्स भी आपने पढ़ा है, जिसके अगेंस्ट बॉर्डियाक्स मिक्सचर की खोज की गई। फिफ्टींथ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, फिफ्टींथ पॉइंट है फ्लाविसेंस डोरी। क्या है पॉइंट? फ्लाविसेंस डोरी। आप में से कुछ बच्चे सोच रहे हैं ये क्या है मैडम? ये बीमारी है भैया। किससे होता है? फाइटोप्लाज्मा से। किससे होता है? फाइटोप्लाज्मा से। चलो फटाफट लिख लो, नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते हैं, पपाया। हेडिंग डाल लीजिए, नेक्स्ट टॉपिक डाल लीजिए पपाया। जुड़े रहना, बीच बीच में हम स्क्रीन से गायब हो जाते हैं, मतलब हम हैं वायरॉइड से नहीं होता है। स्वाति, किसने पढ़ाया तुमको ऐसा? फ्लाविसेंस डोरी वायरॉइड से किसने पढ़ाया? मैंने तो नहीं बताया ऐसा कुछ, मैंने तो फाइटोप्लाज्मा बोला है। और जहां तक मेरे ज्ञान की बात है तो वायरॉइड और फाइटोप्लाज्मा अलग अलग चीजें होती हैं। हम्म, चलिए पढ़ें आगे, पढ़ें आगे। Yes, very good, phytoplasma. Next topic है पपाया बेटा, पपाया, पपीता। पपाया का पहला point, it is sensitive to frost. ये फ्रॉस्ट से सेंसिटिव होता है, मतलब फ्रॉस्ट इसको प्रभावित कर सकता है, इसके ग्रोथ को प्रभावित करेगा। साथ ही साथ हमारा जो पपाया का प्लांट है ये बेचारा बड़ा सेंसिटिव होता है वाटर लॉगिंग से। जैसे आप में से बहुत लोगों को सर्दी बड़ी जल्दी हो जाती होगी, मतलब आप सर्दी के लिए सेंसिटिव हो।
इतने लेट से गुड इवनिंग, कब का सेशन शुरू कर चुके हैं, अभी तुम लोग जुड़ रहे हो। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, पपाया में पीले कलर का एक पिगमेंट होता है और इस पिगमेंट का नाम है कैरिकाजैंथिन। पपाया का जो फ्लेवर है, है ना, पपाया के फ्रूट का जो फ्लेवर और टेस्ट है वो बाकी फलों से अलग लगता है ना, तो पपाया में जो फ्लेवर है वो एक केमिकल के कारण आता है जिसका नाम है सीनालूल। क्या नाम है जी? सीनालूल। ठीक, पांचवा पॉइंट, पांचवा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है पैथो पॉइंट ऑफ व्यू से, पीआरएसवी। पीआरएसवी का फुल फॉर्म है बेटा papaya ring spot virus, papaya ring spot virus. और ये जो वायरस है ये पपीते के केस में कौन ट्रांसमिट करता है जी? एफिड ट्रांसमिट करता है। कौन ट्रांसमिट करता है बेटा? एफिड ट्रांसमिट करता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट नंबर सिक्स, पपाया में एक डिसऑर्डर होता है, पपाया में एक डिसऑर्डर होता है जिसका नाम है कार्पिलॉडी। क्या नाम? कार्पिलॉडी। कार्पिलॉडी जनरली लोअर टेम्परेचर्स के कारण होता है। जैसे तुमने अभी चोक थ्रोट भी पढ़ा बनाना में लोअर टेम्परेचर के कारण, उसी तरह से कार्पिलॉडी जो पपाया का डिसऑर्डर है ये भी लोअर टेम्परेचर्स के कारण होता है। पपाया में एक और वायरल डिजीज है पपाया मोजाइक, और पपाया मोजाइक को कौन ट्रांसमिट करता है? एफिड। पपाया में नेक्स्ट वायरल डिजीज है लीफ कर्ल, और इसको कौन ट्रांसमिट करता है? व्हाइट फ्लाई। कौन ट्रांसमिट करता है? White fly. Yes, very good बेटा। हर जगह पे साइंटिफिक नाम नहीं ना पढ़ने की जरूरत है। सीड, सीड ध्यान से देखना, अगर आपने पपाया के बीज को ऑब्जर्व किया है तो पपाया के बीज के बाहर एक अजीब टाइप का झिल्ली जैसा कवरिंग होता है, ध्यान दिए हो ना? हाँ, और उस पर्टिकुलर सीड को जिसके बाहर चिपचिपा झिल्ली जैसा स्ट्रक्चर होता है, इस पर्टिकुलर झिल्ली जैसे स्ट्रक्चर को पपीते के केस में हम कहते हैं सार्कोटेस्टा। क्या कहते हैं बेटा? सार्कोटेस्टा। ध्यान रहेगा। आशु जुड़ा है कि नहीं? आशुमल। पॉइंट नंबर टेंथ, पपाया में जो लेटेक्स है, पपाया में जो लेटेक्स है, अगर आप इसको निकालना चाहें तो सबसे बेहतरीन स्टेज लेटेक्स के एक्सट्रैक्शन के लिए कौन सा होता है? जब फल आधा या तीन चौथाई मैच्योर अगर फल है, हाफ से लेकर के तीन चौथाई मैच्योर फ्रूट जिनमें मैच्योरिटी तीन चौथाई तक हो चुकी है या हाफ मैच्योर हो चुका है, ऐसे फलों को जनरली लेटेक्स निकालने के लिए यूज किया जाता है पपीते के केस में। फाइन, चलिए नेक्स्ट हम टॉपिक पर आ जाते हैं जो कि है वैरायटीज ऑफ पपाया। आप जानते हैं पैपेन मिलता है हमें पपाया से, और पैपेन के लिए one of the best variety कौन सी है? CO five. Transgenic variety, transgenic variety यानी बायोटेक्नोलॉजी की मदद से डेवलप्ड वैरायटी।
बायोटेक्नोलॉजी की मदद से डेवलप्ड वैरायटी। कौन कौन सी है बेटा पपाया के केस में? रेनबो, और दूसरी वैरायटी है Sun Up. Rainbow and Sun Up, Rainbow and Sun Up. Next mutant variety Pusa Nanha. Mutant variety कौन सी पपाया की? पूसा नन्हा। साथ ही साथ ये तो आप लोग जानते ही हो कि इसे हाई डेंसिटी प्लांटिंग में यूज भी किया जाता है। It is used for high density planting. Next, tutti frutti making. Tutti frutti making 2021 IGKV CET का सवाल भी रह चुका है, ध्यान रखना। पेपर अगर होगा तो चेक भी कर सकते हो। टूटी फ्रूटी बनाने के लिए one of the best varieties is Pusa Giant. कौन सी वैरायटी है बेटा? पूसा जायंट। आशुमल, अविनाश, आशु कहाँ है? Next topic litchi. Next topic is litchi. Yes, 1.25 metres into 1.25 metres spacing होती है। पूसा नन्हा किस स्पेसिंग पे लगाई जाती है? 1.25 मीटर्स इंटू 1.25 मीटर्स, ध्यान रखना। नेक्स्ट टॉपिक डाल लीजिए लीची। हाँ, लीची की फैमिली सापिंडेसी, सापिंडेसी। और सापिंडेसी फैमिली में एक और फल आता है जिसका नाम है रामबुटान। क्या नाम है बेटा? रामबुटान। लीची का जो एडिबल पार्ट होता है, अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, फ्रूट टाइप नट है, एडिबल पार्ट लीची का कौन सा होता है? Aril. Edible part of litchi is what? Aril. Aril क्या होता है? अगर सीड के बाहर जूसी कवरिंग चढ़ जाए, अगर सीड के बाहर जूसी कवरिंग चढ़ जाए, देख लो ना, लीची में सीड अंदर होता है, बाहर में जूसी कवरिंग होती है, इस तरह के एडिबल पार्ट को भी call it as aril. Next, litchi के रूट्स में माइकोराइजा रिपोर्ट किया जाता है। और माइकोराइजा क्या है बेटा? फंगस और प्लांट के रूट्स के बीच का सिम्बायोटिक एसोसिएशन। सिम्बायोसिस का मतलब है जहां पर दोनों लिविंग ऑर्गेनिजम्स साथ में रहते हों और एक दूसरे को फायदा भी पहुंचाते हों। Yes, symbiotic relationship between roots and fungus. Fine. और माइकोराइजा टर्म किन्होंने दिया था? So mycorrhiza term was given by Frank, Frank के द्वारा दिया गया था। अभी तुमने कुछ देर पहले पढ़ा था ग्रेप्स में होने वाला hen and chicken disorder, hen and chicken disorder है ना, पढ़ा था बोरॉन की डिफिशियंसी से। और लीची में एक डिसऑर्डर होता है जिसका नाम है चिकन टंग, चिकन टंग। ये एक्चुअली एम्ब्रियो अबॉर्शन वगैरह से रिलेटेड है, उतना जानने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है।
नेक्स्ट हम आ जाते हैं वैरायटीज ऑफ लीची पर। सबसे पहली वैरायटी इज रोज सेंटेड, दूसरी वैरायटी स्वर्ण रूपा, तीसरी वैरायटी है सबौर मधु, नेक्स्ट है Sabour Priya, early Bedana and late Bedana. साथ ही साथ यहाँ पर पूसा बेदाना किसकी वैरायटी है, you should know this because पूछा जा चुका है, वाटरमेलन की वैरायटी है। किसकी वैरायटी है? वाटरमेलन की, पूसा बेदाना वाटरमेलन की वैरायटी। यस, एम्ब्रियो अबॉर्शन वो मैंने बता भी दिया अभी, वाटरमेलन की वैरायटी। लेट बेदाना, अर्ली बेदाना लीची की वैरायटी है and Pusa Bedana is a variety of watermelon. कैसी वैरायटी है? Seedless variety, cross between tetra two into Pusa Russell. Next topic पर आ जाते हैं, गुआवा। बहुत ही समराइज नोट है, हेडिंग डाल लीजिएगा गुआवा। गुआवा की फैमिली इज मिर्टेसी, साथ ही साथ जामुन की भी फैमिली क्या है? मिर्टेसी। लौंग की भी फैमिली क्या है? मिर्टेसी। जामुन एंड क्लोव दोनों की फैमिली क्या है बेटा? मिर्टेसी। यस, हाँ वो भी है। नेक्स्ट, गुआवा में अटैक करने वाला एक इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है, मैंने एंटोमोलॉजी में आप सभी के साथ डिस्कस भी किया है, and that is tea mosquito bug. Tea mosquito bug, scientific name is Helopeltis. Helopeltis. हालांकि ये जो टी मस्कीटो बग है ये गुआवा के अलावा नीम, कोकोआ, चाय तीनों में अटैक करता है, tea mosquito bug. Next, guava wilt. Guava wilt basically is caused by a fungus जिसका नाम है फ्यूजेरियम, और इस पर्टिकुलर बीमारी का अटैक ज्यादातर अल्कलाइन सॉइल्स में होता है। It is reported more in alkaline soils, it is reported more in alkaline soils. Next, guava जो है ये पेक्टिन का बहुत अच्छा सोर्स होता है, इसीलिए तो जेली मेकिंग में इसको प्रेफर करते हैं। It is a very rich source of pectin. Next, guava में एक डिसऑर्डर होता है जिसका नाम है ब्रॉन्जिंग। गुआवा में एक डिसऑर्डर होता है जिसका नाम क्या है बेटा? ब्रॉन्जिंग। ग्रानुलेशन किसमें पढ़ा हमने? सिट्रस में। ब्रॉन्जिंग किसमें पढ़ रहे हैं? गुआवा में। और याद रखिएगा एक ऐसी भी वैरायटी है हमारे गुआवा में जो ब्रॉन्जिंग से फ्री होती है, जो ब्रॉन्जिंग फ्री होती है, और उसका नाम है A S. A S means Allahabad Safeda. A S stands for what? Allahabad Safeda. Allahabad Safeda. Yes, हाँ बेटा ठीक है आशु, वो अविनाश बता दिया था। नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, सपोटा। सपोटा की फैमिली किसे नहीं पता है? It is Sapotaceae. Sapotaceae. Sapota में जो मुझे कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटीज जो किसी ना किसी एग्जाम में पूछी गई हैं उनको डिस्कस कर देती हूं। सबसे पहली वैरायटी आपको दिख रही होगी क्रिकेट बॉल बहुत फेमस वैरायटी है सपोटा की। दूसरी है मुरब्बा, मुरब्बा वैरायटी है सपोटा की, आंवला मत सोच लेना। तीसरा है काली पत्ती, चौथी वैरायटी है छतरी। आपको बता दें क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रिपरेशन भी कर रहे हो, तो छतरी जो है ये आरयू 2017 में पूछा जा चुका है, आप चेक कर सकते हो। पांचवा जो वैरायटी है वो है पीकेएम फोर, ये JNKVV पीएचडी एंट्रेंस का सवाल था, ठीक है। पीकेएम फोर, पीकेएम फोर जो वैरायटी है, ध्यान से देखो, पीकेएम फोर जो वैरायटी है सपोटा की, इसका जो फ्रूट होता है उसका शेप कैसा होता है? स्पिंडल के समान। स्पिंडल मतलब आई शेप स्ट्रक्चर होता है, आई के जैसा, आंखों के समान, eye shape structure is known as spindle shape. ये हालांकि पीएचडी एंट्रेंस का था, लेकिन डज नॉट मैटर, अच्छे क्वेश्चंस कहीं पर भी मिले पढ़ लेना चाहिए हमें। हेडिंग डाल लीजिएगा next topic which is jackfruit. Next topic डाल लीजिएगा। हाँ, गुथी भी है, गुथी भी है सपोटा में, लेकिन हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटीज को आपके साथ डिस्कस किया हुआ है। चलिए हेडिंग डाल लीजिएगा next topic which is jackfruit, कटहल। कटहल पढ़ते हैं, ठीक है। जैकफ्रूट के तीन कैरेक्टर्स, जैकफ्रूट के कितने कैरेक्टर्स? तीन कैरेक्टर्स हैं। पहला कैरेक्टर लिखा है, इसके जो सीड्स होते हैं वो रिकैल्सिट्रेंट होते हैं। रिकैल्सिट्रेंट ऐसे सीड्स होते हैं सीड टेक्नोलॉजी में जो ड्राइंग कंडीशंस को बर्दाश्त नहीं कर सकते, ठीक है, और फ्रीजिंग कंडीशन को भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। मतलब बेचारे बड़े सेंसिटिव से होते हैं, और क्योंकि ये ड्राइंग और फ्रीजिंग दोनों कंडीशंस को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, इसीलिए तुम इनको लंबे समय तक स्टोर नहीं कर सकते। इनके उल्टे होते हैं ऑर्थोडॉक्स सीड, बढ़िया ड्राइंग फ्रीजिंग कैसे भी कंडीशन में रखो रह जाएंगे आसानी से। यस बेटा, हाँ आयशा, वेरी गुड। रिकैल्सिट्रेंट सीड होने के साथ साथ जैकफ्रूट में विविपेरी का भी प्रोसेस होता है, और विविपेरी का मतलब मैंने कई बार क्लास में डिस्कस किया भी है। विविपेरी का मतलब होता है सीड का जर्मिनेशन फ्रूट के ही अंदर हो जाना, जब सीड फ्रूट के अंदर ही जर्मिनेट कर जाए। नेक्स्ट, इसमें कॉलीफ्लोरस बियरिंग होती है, मैंने समझाया है कॉलीफ्लोरस का मतलब क्या होता है बेटा। सो कॉलीफ्लोरस का मतलब होता है मेन स्टेम पर भी फल लग जाते हैं। कटहल को किसने नहीं देखा है। कॉलीफ्लोरस बिहेवियर कोकोआ में भी प्रेजेंट होता है, it is also reported in cocoa. Yes, cauliflorous जो बियरिंग हैबिट है बेटा ये कोकोआ में भी पाई जाती है, चाहे तो आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, जैकफ्रूट का साइंटिफिक नाम है आर्टोकार्पस। पूरा नाम अगर मैं लिखूं तो Artocarpus heterophyllus, Artocarpus heterophyllus. Jackfruit की फैमिली है मोरेसी। जैकफ्रूट की फैमिली क्या है बेटा? मोरेसी। हाँ, कैरम्बोला में भी पाया जाता है तुम्हारा कॉलीफ्लोरस बियरिंग। कैरम्बोला, दूसरा मैंने बोला कोकोआ, तीसरा है जैकफ्रूट, तीनों कॉलीफ्लोरस होते हैं। हाँ कुलदीप, यस। आर्टोकार्पस हेट्रोफिलस, फैमिली क्या है? मोरेसी। मोरेसी फैमिली में अंजीर भी आता है, फिग भी आता है और मलबेरी भी आता है, मलबेरी भी आता है, मलबेरी भी आता है। नेक्स्ट टॉपिक डाल लेते हैं पाइनएप्पल। पाइनएप्पल हम शायद लास्ट, अच्छा बेर भी लिखे हैं, बेल भी लिखे हैं और आंवला भी लिखे, बस तीन और क्रॉप पढ़ लेते हैं, ठीक है। पाइनएप्पल, पाइनएप्पल के बारे में लिख लीजिएगा। पाइनएप्पल की फैमिली जो है इट इज ब्रोमेलिएसी। क्या है फैमिली? ब्रोमेलिएसी। पाइनएप्पल एक कैम प्लांट है, प्लांट फिजियोलॉजी में मैंने पढ़ा रखा है। नेक्स्ट पॉइंट, रिवीजन के लिए बहुत अच्छे नोट्स बन रहे हैं तुम्हारे, ध्यान रखना। लास्ट मिनट के रिवीजन में आदमी कभी भी बड़े बड़े टॉपिक्स को नहीं पढ़ सकता, सिर्फ उन पॉइंट्स को ही पढ़ पाएगा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है ना। जैसे कि मैंने छाटा हुआ है पॉइंट्स को, इसको पढ़ो ना कम से कम। यस बेटा, हाँ सुजीता सही है, कैम प्लांट होता है, है ना। नेक्स्ट पॉइंट, ये मोनोकॉट है, जैसे बनाना भी मोनोकॉट होता है। नेक्स्ट, इसकी फैमिली मैंने आपको बता दी, ब्रोमेलिएसी। पाइनएप्पल में एक एंजाइम पाया जाता है, पाइनएप्पल में एक एंजाइम होता है जिसका नाम है ब्रोमेलिन, और ब्रोमेलिन तो आपको ब्रोमेलिएसी फैमिली से ही याद हो जाएगा, है कि नहीं? ब्रोमेलिएसी फैमिली से याद हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इसकी वैरायटीज होती हैं बेटा, जैसे कि पहली वैरायटी है क्यू, दूसरी है जायंट क्यू, क्वीन, मॉरिशियस, कार्बनजोना और जलधूप, कार्बनजोना एंड जलधूप। और आपको बता दूं कि पाइनएप्पल में दो डिसऑर्डर्स हैं, एक है मल्टीपल क्राउन और दूसरा है sun scald. Multiple crown and sun scald, multiple crown and sun scald. Yes, देखो हम ये नहीं कह रहे हैं कि हम सारे पॉइंट्स लेकर आए, लेकिन हम समराइज्ड फॉर्मेट में जितने भी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हो सकते थे उसको मैंने एक जगह पे समराइज करने की कोशिश बिल्कुल की है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं बेर पर। बेर, बेर की फैमिली जो है 2018 CET का सवाल भी था, और ये है रामनेसी। क्या है फैमिली इसकी? रामनेसी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट, इसकी बहुत फेमस कुछ वैरायटीज हैं, गोला, सेब, उमरान। उमरान IGKV CET 2019 का सवाल रह चुका है। गोमा कीर्ति, गोमा ऐश्वर्या आंवला की वैरायटी है। गोमा कीर्ति किसकी वैरायटी है बेटा? बेर की। साथ ही साथ इसमें एक और वैरायटी है दोधिया, और ये जो वैरायटी है ये बेर में फ्रूट फ्लाई से रेजिस्टेंट होती है। किससे रेजिस्टेंट होती है? फ्रूट फ्लाई से रेजिस्टेंट होती है। नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते हैं विच इज बेल। बेर हो गया, नेक्स्ट इज बेल। बेल, बेल की फैमिली है रूटेसी, और बेल जो है it is known as the richest source of vitamin B two. आम richest source of vitamin A होता है।
Aam is the richest source of vitamin A और bel is the richest source of vitamin B two. Vitamin B two जिसे राइबोफ्लेविन भी कहते हैं। बेल को कॉमन लैंग्वेज में बंगाल क्विंस या इंडियन क्विंस भी कहा जाता है। बंगाल क्विंस और Indian quince. For today's session, the last fruit crop we are going to revise is aonla. Aonla. आंवला का साइंटिफिक नाम Emblica officinalis. Family is Euphorbiaceae. Vitamin C की मात्रा 2018 IGKV CET में पूछा जा चुका है, याद रखना। विटामिन सी कितना दिख रहा है आपको? 600 milligram पर 100 ग्राम ऑफ फ्रूट, 600 milligrams पर 100 ग्राम ऑफ फ्रूट, पूछा हुआ सवाल है। इसे इंडियन गूसबेरी भी कहते हैं। पहली वैरायटी है इसकी बनारसी, जो कि मुरब्बा बनाने के लिए बहुत सूटेबल है। Banarasi is a variety of aonla which is very suitable for murabba making. Next variety is Chakaiya and the last variety is Francis, which is also known as Hathi Jhool, which is also known as what? Hathi Jhool. तो आज के सेशन में मुझसे जितने भी क्रॉप्स समराइज हो पाए वो मैंने डिस्कस किए हैं। Definitely it would be a very summarised note for the last minute revision. इसमें वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे जो कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में पूछे हुए हैं। फाइन, कल भी फ्रूट क्रॉप्स और फ्लावर क्रॉप्स का रिवीजन सीरीज होगा। मैं कोशिश करूंगी कि वेजिटेबल्स भी उसमें इंक्लूड कर पाऊं। हालांकि अगर हम वेजिटेबल्स इंक्लूड कर, कर देंगे तो वो बहुत लंबा हो जाएगा। Fine, I hope this session was useful for all of you. Next class में मिलूंगी, पढ़ते रहें। Thank you so much.